नीचे के बाल हटाने का बेस्ट तरीका। बहुत से पुरुष और महिलाएँ की स्किन, नीचे की स्किन बहुत सेंसिटिव होती है और ऐसे में जब आप हाइजीन प्रैक्टिस करना चाहते हैं या ओरल एंजॉय करते हैं तो ऐसे में ये चीज़ें ना कहीं ना कहीं एम्बैरेसमेंट हो जाती हैं। आप बॉडी शेम होने लगते हो, आपको लगता है ये ठीक नहीं लग रहा है, मुझे इसे थोड़ा और बेटर करना है, मुझे अपने पार्टनर को कंफर्टेबल करना है, तो बेहतर तरीके क्या हैं? कई लोग चालीस पचास में भी अपनी सेक्स लाइफ को वापस रिवाइव करते हैं, तो उनके लिए ये जो नीचे के बाल हैं वो कहीं ना कहीं थोड़ा सा एम्बैरेसमेंट का इशू होता है। अब हम बात करते हैं कि इसका तरीका क्या है और क्या होना ना होना इशू है, डिटेल में बात करेंगे। Hi, I am Doctor Neha Mehta, मैं पिछले दस सालों से प्रैक्टिस कर रही हूँ और आज मैं बात करूंगी hair removal easy techniques, male और फीमेल बोथ। अगर आप चैनल पे नए हैं ज़रूर सब्सक्राइब करें और ऐसी बहुत सारी वीडियोस के लिए और काफ़ी इन्फॉर्मेशन के लिए बने रहें। इस वीडियो को पूरा अंत तक देखें। तो चलिए हम बात कर रहे थे नीचे के बाल। वैसे तो ये हेयर्स होना आपकी बॉडी को काफ़ी ज़्यादा सेफ रखता है, जो भी इन्फेक्शंस हैं उनसे आपको बचाता है और ऐसे एरियाज़ में स्पेशली आपके जो एरियाज़ हैं जो बहुत ईजिली एक्सपोज नहीं है उनके अंदर हेयर हर जगह है, बी इट आपके नाक में बाल हैं या आपके एक्सिला हेयर्स हैं, क्योंकि वहाँ पे सबसे ज़्यादा पसीना आता है और कहीं ना कहीं वहाँ पे इन्फेक्शन होने के चांसेस रहते हैं, तो ये हेयर्स कहीं ना कहीं आपके जो इंटरनल पार्ट्स हैं उनको सेफ रखता है। बट जब आप कहीं ना कहीं ओरल एंजॉय करते हो, आप वो पर्टिकुलर एरिया पे सकिंग और लिकिंग पसंद करते हो, तो वहाँ का क्लीन होना और उसका हाइजीन हमारी प्रायोरिटी बन जाती है। For some people under arms के बाल निकालना बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, specially if I talk about boys, they don't like it क्योंकि वो फुल स्लीव की शर्ट्स पहन रहे हैं या विंटर्स में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं होता। पर जब आप अच्छी अपीलिंग लुक चाहते हो या एक अच्छा सेक्सुअल इंटीमेट मोमेंट चाहते हो, तो obviously if you enjoy licking your axilla या फिर वहाँ के हेयर्स, उनका रिमूवल आपके लिए बराबर का इंपॉर्टेंट हो जाता है। या आपको ज़्यादा पसीना आता है या स्ट्रेस रहता है तो उसके लिए भी ज़रूरी है। अब मैं बात करूँगी नीचे के लिए क्या करें। कई लोग बहुत ज़्यादा सेंटेड चीज़ें यूज़ करते हैं या कई लोग वैक्स करने लग जाते हैं, कई लोग अ, किसी भी तरीके के शेवर्स यूज़ करते हैं। उनके पर्टिकुलर नेगेटिव चीज़ें भी हैं। For example if you go for wax regularly, एक तो वैक्स सेफ नहीं है, साथ साथ बर्न्स या ब्रूसेस होने के चांसेस रहते हैं, स्किन काली होने के ज़्यादा चांसेस रह जाते हैं और आपको हर जगह वो कंफर्टेबल एनवायरनमेंट नहीं मिलता जहाँ पे आप ये कर सकते हैं। फीमेल के लिए फिर भी वैक्स कराना down the there is okay, but males के लिए वो बहुत ज़्यादा प्रिकॉशनरी है क्योंकि ऑब्वियसली उनके जेनाइटल्स बाहर की तरफ हैं तो वो ज़्यादा इश्यूज लेते हैं when you wax down there. दूसरा तरीका है shaving करना। Shaving भी ओके है, बट एवरी टाइम shaving आपको बहुत ज़्यादा कट्स दे सकता है और ऐसे शेवर्स या एप्लीकेटर्स बहुत आसानी से नहीं मिलते। Specially if I talk about ball shavers, वो काफ़ी ज़्यादा कट्स की तरफ हमें ले जाते हैं क्योंकि you can not look down there when you are doing it.
तीसरा तरीका जो लोगों को समझ में आता है कि वो कट करते हैं। सिजर्स के साथ कट करना सेफ है, हाइजीनिक है, बट सिजर्स कैसे यूज़ करनी है क्योंकि बहुत कहीं भी लग सकती है और स्पेशली जब आप नीचे कर रहे हैं तो अल्टीमेटली वो प्रॉब्लम्स रेज करता है। ऐसे में कई लोग क्रीम्स यूज़ करते हैं, जो क्रीम्स आपके इंटीमेट एरियाज़ के लिए नहीं भी बनी है आप वो यूज़ कर रहे हो, जैसे वीट यूज़ कर रहे हो, जो हाथों या पैरों के हेयर रिमूवल्स के लिए आप उसे अपने इंटीमेट एरिया पे यूज़ ही कैसे कर सकते हो। So there are intimate hair removal creams जिसके बारे में शायद आपको नहीं पता है। तो ये क्रीम्स बनी हुई हैं जो आपके इंटीमेट एरियाज पे काम करती हैं, स्पेशली आपके बिकनी हेयर्स पे। और ऐसे वॉशेस भी हैं जो जिनमें सेंटेड नहीं है, बहुत ज़्यादा परफ्यूम्स नहीं है, नेचुरल हल्दी चंदन है जो वॉश करने के लिए भी बेटर ऑप्शन है। So better to go for the product जो स्पेशली वहीं के लिए ही बने हुए हैं, जिनका पीएच, जिनकी सेंसिटिविटी काफ़ी कम है। अगली बार से if you are if you don't like hairs out there, आपको पसंद है okay keep it, if you don't like it और आपको ओरल ज़्यादा पसंद है तो फिर इंटीमेट स्किन के लिए वही वाले क्रीम्स यूज़ करें। Please don't use X Y Z, जिससे आपकी नीचे की स्किन पे ज़्यादा दिक्कत रहे और डार्कनिंग बहुत हो जाती है, स्मेल आने लग जाती है। कुछ और जानना चाहते हैं, कुछ नई चीज़ें जानना चाहते हैं, उसे कमेंट सेक्शन में लिखें ताकि वील ढूंढा कि कौन सा अच्छी चीज़ है और हम आपको लेकर आएंगे।